Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your teacher Shilpi Tiwari और आज करेंगे General Knowledge चैप्टर वन जिसका नाम क्या था, where is my house की एक्सरसाइज। सो चिल्ड्रन, हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा था, हाउसेस के बारे में पढ़ा था कि कैसे कैसे हाउसेस एरियाज के हिसाब से अलग-अलग हो जाते हैं। जैसे डेजर्ट एरियाज में यूजुअली आपको घर मिलेंगे मिट्टी के बने हुए, ओके। जैसे माउंटेन्स में चिल्ड्रन आपको मिलते हैं रॉक्स के बने हुए। पानी वाले घर क्या होते हैं, जो आपके रिवर पे फ्लोट करते हैं, जिसे हम कहते हैं हाउस बोट। और घर जो आप आराम से मूव कर सकते हो one place to another place are known as tent houses children, right. So we learn about the different different types of houses. So अब करते हैं चिल्ड्रन चैप्टर की एक्सरसाइज और समझते हैं कि अब हमको ये चैप्टर की एक्सरसाइज समझ में आई है कि नहीं और हमें सॉल्व करना बन रहा है कि नहीं बन रहा है। Okay, so the first is answer in one word. ठीक है, आंसर इन वन वर्ड का मतलब क्या होता है कि आपके ऊपर जो यहाँ पे सेंटेंस दिया हुआ है, यहाँ पे जो सेंटेंस दिया हुआ है, इसको पढ़ के आपको सिर्फ एक शब्द में आंसर बताना है। ओके, तो धीरे धीरे चिल्ड्रन आपको क्वेश्चन पढ़ना है, समझना है और आंसर को बताना है। Name the type of house that are made up of bricks, cement, wood and steel. आपको बताना है चिल्ड्रन उस टाइप का घर जो बनता है ब्रिक से, माने कि ईंट से, सीमेंट से, वुड से और स्टील से। सो चिल्ड्रन, आप लोग जिन घरों में रहते हैं वो घर बनते हैं इन्हीं सारी चीज़ों से। और इस प्रकार के घर चिल्ड्रन जो सीमेंट के बनते हैं, ब्रिक्स के बनते हैं, वुड के बनते हैं, स्टील के बनते हैं, उनको हम कहते हैं पक्का हाउस। क्या कहते हैं? पक्का हाउस। ओके, जो बिल्कुल मजबूत होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं और कुछ भी आ जाए, तूफान, बाढ़, भूकंप, टिके रहते हैं। ओके, मजबूती के साथ टिके रहते हैं। और इस तरह के घर को चिल्ड्रन हम कहते हैं पक्का house. Okay, so always remember those houses which are made up of bricks, cement, wood and steel are known as pakka house. All right, now let's see the next question. Where do the, where do the Eskimos live? Eskimos जो होते हैं चिल्ड्रन वो कहाँ रहते हैं? ओके, सो चिल्ड्रन जो ये एस्किमोज होते हैं ये सर्दियों वाली जगहों पे रहते हैं जहाँ बहुत सर्दी पड़ती है। ओके, तो चिल्ड्रन जहाँ बहुत सर्दी रहेगी उनको ठंड लगेगी और ठंड से बचने के लिए इनको एक स्पेशल टाइप का घर चाहिए। ओके, क्योंकि अगर आप जितना ऊपर जाओगे माउंटेन्स के एरिया में, वहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है, बहुत तेज़ सर्दी पड़ती है और इसलिए वहाँ के जो घर होते हैं they are made up of snow.
Okay, and such houses are known as igloos. All right, जो होता है सेमी सर्कल का। और चिल्ड्रन जो ये एस्किमोज होते हैं, जो बहुत सर्दी वाली जगहों में रहते हैं, उन घरों के नाम होते हैं igloos. All right, so Eskimos live in igloos. Next, a house gives us. Simple सा क्वेश्चन है चिल्ड्रन कि एक घर हमें क्या देता है? हम सब घरों में क्यों रहते हैं? क्योंकि हमें क्या चाहिए होती है? हमें चाहिए होती है सुरक्षा। Okay, so a house gives us security. Okay, जैसे सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं जो घरों को बैड पीपल या एनिमल्स से बचा के रखते हैं या फिर बैड वेदर से बचाते रहते हैं, राइट? सो चिल्ड्रन जो घर होते हैं वो हमें इन सारी चीज़ों से बचाते हैं। It guards us, isn't it? So a house gives us security, हमें सुरक्षा देता है ताकि हम घर में सेफ रहें, प्रोटेक्टेड रहें। All right, so it is security, S E C U R I T Y. Now, Kacha houses are usually found in. So children, in the first question मैंने आपको क्या बताया था पक्का हाउस के बारे में, जो बहुत स्ट्रांग होता है, किसका किसका बना होता है? सीमेंट का, वुड का, ब्रिक्स का। सो चिल्ड्रन पक्का हाउस है तो पक्का का कच्चा भी तो होगा ना। सो कच्चा हाउस क्या होता है? कच्चा houses are usually found in, कहाँ मिलता है? So in the chapter children हमने जाना था कि कच्चे हाउसेज जो मिट्टी के बने होते हैं वो डेजर्ट एरिया में मिलते हैं, राइट? सो चिल्ड्रन कच्चा houses are usually found in desert areas, rural areas, है ना? गांव में भी कच्चा हाउसेज बहुत मिलते हैं। सो यहाँ पे चिल्ड्रन हम लिखेंगे जो कॉमन आंसर होगा आपका आगे जाके भी, कच्चा houses are usually found in villages, okay, गांव में जहां पे चिल्ड्रन ब्रिक्स नहीं होते, सीमेंट नहीं पाए जाते, तो वहां पे कैसे घर बनते हैं? मिट्टी के घर बनते हैं, झोपड़ी होती है जो कहलाते हैं कच्चा हाउस। सो कच्चा houses are usually found in villages, गांव में। Next, multi storied houses are also called as called as. Multi storey क्या होती है? लंबे लंबे टावर्स होते हैं चिल्ड्रन, ऐसे इनको हम कहते हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स। और चिल्ड्रन इनमें एक एक फ्लोर पे क्या होते हैं? घर होते हैं। कभी कभी तो एक में ही दो दो घर होते हैं चिल्ड्रन, राइट? तो ऐसे घरों को हम और क्या कहते हैं आपको पता है? ऐसे घरों को चिल्ड्रन हम कहते हैं फ्लैट्स, इजंट इट, या फिर apartments. So multi storied houses are also called as flats या फिर children you can say apartments. Okay, जो टावर्स में होते हैं, बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे होते हैं और फ्लोर्स में घर होते हैं।
Okay, so this is the answer, that is multi-storied houses are also called as flats या फिर apartments. Okay, now dash is made of ice and snow. कौन सा घर चिल्ड्रन आइस और स्नो का बना होता है, बर्फ का बना होता है? कौन सा घर होता है? अभी बताया था मैंने, जो ठंडी वाली जगहें होती हैं चिल्ड्रन, जहाँ पे आपको मिलते हैं एस्किमोस और उनको बचना होता है सर्दियों से, ऐसे लोग चिल्ड्रन रहते हैं कहाँ? इग्लू में। और इग्लू किसका बना होता है? आइस और स्नो का। So igloo is made of ice and snow. Okay, all right. Now tick the correct answer. अब चिल्ड्रन आपको क्या करना है, दो में से करेक्ट आंसर को टिक करना है। ओके, सो कच्चा हाउस इज अ डैश, बंगलो या फिर हट। बंगलो बंगला होता है कि छोटी सी झोपड़ी होती है? सो यस चिल्ड्रन, कच्चा हाउस क्या होता है आपका? हट होता है, झोपड़ी होती है, जो कि ऐसी होती है, है ना, जो डेजर्ट एरियाज में मिलती है या फिर रूरल एरियाज में मिलता है, विलेजेस में मिलता है, है ना। सो कच्चा हाउस इज अ हट, माने कि बी ऑप्शन। ओके, नाउ पक्का हाउस आर मोस्टली फाउंड इन, और जो पक्के हाउसेस होते हैं जिनमें आप रहते हो, जो ईंट के बनते हैं, सीमेंट के बनते हैं, वो कहाँ मिलते हैं? सिटीज में कि विलेजेस में? सो यस चिल्ड्रन, सिटीज माने कि A is the right answer. Cities में, शहर में मिलते हैं हमें पक्का हाउसेस। ओके, पक्का हाउसेस दिखता कैसा है? The picture is in front of you my dear students. This is your pakka house made of cement and is very very strong. Okay, next question. Pakka house is made up of, जो पक्का हाउस होता है चिल्ड्रन, जो कि अभी हमने देखा, वो किसका बना होता है? ऑप्शन ए मड माने कि मिट्टी का, ऑप्शन बी ब्रिक्स माने कि ईंट का। So yes children, it is option B bricks, ईंट का, तभी तो इतना मजबूत है, सॉलिड है, स्ट्रांग है। So option B bricks. Now a flat is a dash, कच्चा हाउस के पक्का हाउस। सो चिल्ड्रन हमने पढ़ा मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स के बारे में। सो ये जो फ्लैट्स है मल्टी स्टोरी है, क्या ये कच्चा है? कच्चा होते चिल्ड्रन तो ये धड़ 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 करके नीचे गिर जाते, टिके हुए हैं मजबूती के साथ, तो इसका मतलब क्या है ये? ये है ऑप्शन बी माने के पक्का house. Okay, so flats, apartments, multi storied buildings are pakka house children. All right.
Now match the following, match करना है आपको अब। सो चिल्ड्रन यहाँ पे पिक्चर्स दी हुई हैं, आपको उनके नेम के साथ मैच करना है। फर्स्ट है आपका टेंट, जो कि बना होता है क्लॉथ से और ये बहुत आसानी से एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, right. So this is your tent made up of canvas children. All right, so ये वाले ऑप्शन को आप टेंट से मैच करोगे, ध्यान से मैच करना। सेकंड क्या है चिल्ड्रन? सेकंड जो है children is made up of bricks, cement, steel, wood. माने कि ये क्या है? पक्का हाउस है चिल्ड्रन, इसलिए इसको हम पक्का हाउस के साथ मैच करेंगे। थर्ड क्या है children? Third is your children झोपड़ी, माने के हट। ओके, तो that is made up of mud, इसलिए कौन सा घर है वो? कच्चा हाउस है। देन नेक्स्ट आप देख सकते हैं ये सुंदर सा इग्लू है which is made up of ice and snow. Okay, so this will be matched with igloo. Next children क्या है? The house on wheels. कभी-कभी तो खाने की चीजें भी व्हील्स पे मिलती हैं। कितने लोगों ने बर्गर्स खाए हैं? कितने लोगों ने व्हील्स वाली गाड़ियों में बैठ के खाया है? सो चिल्ड्रन ऐसा घर जो व्हील्स पे होता है is known as caravan. All right, so children आपको ऐसे मैच करना है। टेंट हो गया आपका फर्स्ट, देन आपका पक्का हाउस हो गया सेकंड, हट हो गया कच्चा हाउस, देन इग्लू हो गया आपका फोर्थ और कारावेन हो गया आपका fifth children. So you can take the screenshot and do it later on also. Okay, now next, complete the parts of the house. आपको एक घर को कंप्लीट करना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है क्वेश्चन चिल्ड्रन, बहुत मजा आने वाला है हमको, ठीक है। सो यहाँ पे चिल्ड्रन एरोज दी हुई है हर हर एक एक घर के कोने की, आपको इनको कंप्लीट करना है। And the options are given children. So the first option is starting from the roof, that is first option roof, माने के छत। छत ना हो तो हम घर में नहीं रह सकते, बारिश से कौन बचाएगा, धूप से कौन बचाएगा, राइट। तो छत जरूरी है एंड छत is known as roof. Second क्या है चिल्ड्रन? सेकंड है आपका बेडरूम, जिसमें हम सोते हैं तान के। जब दिन भर के थके होते हैं बेडरूम में जाके सो जाते हैं। So this corner of your house is your bedroom. Third क्या है children? Third is your bathroom, जहां पे हम फ्रेश होते हैं, ब्रश करते हैं, नहाते हैं। Okay, so this area is your bedroom. Next है लिविंग रूम, जहां पे बैठ के हम फैमिली मेंबर्स टीवी देखते हैं, गप्पे लगाते हैं, मस्ती करते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका hall. Okay, this is your hall children, जहां पे गेस्ट को बुलाया जाता है, बैठा जाता है, खाना खाया जाता है, सब मिलजुल के खूब सारी मस्ती करते हैं। Okay, then your kitchen. Kitchen क्या है? Where your mama cooks food for you, delicious food for you. So you can see the utensils are kept, children, right? So this space is known as kitchen. Then garage, where you park your car, है ना? एक गराज होता है जहां पे आपकी गाड़ी सुरक्षित रखी जाती है। So this is your garage, children. Then your garden area, where you just go and play out with your friends. So this is your garden area, children. All right, सारे के सारे fill up हो गए। So इस तरह से चिल्ड्रन घर का हर एक कोना होता है बहुत ज़रूरी। अगर ऐसे क्वेश्चन हो चिल्ड्रन तो आपको हर एक कॉर्नर्स भी जानना है ज़रूरी। Okay. So children, this was the exercise of chapter Where is My House, जिसमें हमने जाना कि हर घर हर एरियाज के क्या होते हैं, अलग होते हैं, क्योंकि वहाँ की रिक्वायरमेंट अलग होती है, वहाँ का वेदर कंडीशन अलग होता है, and that is why we find different different types of houses. Okay, so next chapter में चिल्ड्रन हम लोग करेंगे नई बातें, नए टॉपिक से शुरुआत। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.